दो हज़ार बीस की मोस्ट अवेटेड फिल्मों में से एक film Tanhaji the unsung warrior release हो चुकी है और यह ऐतिहासिक फिल्म बॉक्स ऑफिस पर दिन ब दिन रिकॉर्ड तोड़ कमाई भी कर रही है। फिल्म को रिलीज होकर तीन दिन हो चुके हैं और फिल्म ने अपने ओपनिंग वीकेंड में शानदार कमाई भी कर ली है। आपको बता दें कि मराठा योद्धा तानाजी मालुसरे के जीवन पर बनी यह फिल्म दर्शकों का दिल जीतने में सफल रही है। रियल बॉक्स ऑफिस के मुताबिक दस जनवरी को रिलीज हुई इस फिल्म ने तीसरे दिन यानी रविवार को करीब छब्बीस करोड़ की कमाई करने में सफलता हासिल की। इसके साथ ही फिल्म ने पहले वीकेंड में कुल इकसठ पॉइंट पचास करोड़ की कमाई कर ली है। पहले दो दिनों की बात की जाए तो पहले दिन पंद्रह पॉइंट दस करोड़ और दूसरे दिन बीस पॉइंट सत्तावन करोड़ की कमाई की थी। आपको बता दें कि फिल्म तानाजी अजय देवगन के करियर की सौवीं फिल्म है और इस फिल्म में वह तानाजी मालुसरे के किरदार में नजर आते हैं। फिल्म में Saif Ali Khan, Kajol, Sharad Kelkar और पद्मावती राव ने भी अहम भूमिका निभाई है। फिल्म को भारत में कुल तीन हज़ार आठ सौ अस्सी स्क्रीन मिले हैं, वहीं ओवरसीज़ में छह सौ साठ स्क्रीन, यानी फिल्म कुल चार हज़ार पाँच सौ चालीस स्क्रीन पर रिलीज़ की गई है। तो दोस्तों, क्या आपने फिल्म तानाजी देखी? आपको यह फिल्म कैसी लगी? कमेंट सेक्शन में अपनी मन की बात को ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद। जय भवानी, जय शिवाजी, जय तानाजी, हर हर महादेव।